तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है CRIME TAK की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी। दिल्ली में मौसम फिर बदला हुआ है, कल बारिश हुई काफ़ी, आज थोड़ा थोड़ा ठंड भी होने लगा है। दूसरी तरफ जो कल मैंने आपको बताया था निर्भया केस से जुड़े हुए अपडेट के बारे में, मैंने कहा था अभी कुछ ऐसे पत्ते हैं जो धीरे धीरे खुलेंगे। उनमें से एक पत्ता आज खुला। चार में से एक विनय सुप्रीम कोर्ट पहुंचा अपनी अर्जी लेकर, और उस अर्जी में उसने ये कहा है कि उसके वकील ने उसके साथ धोखा किया है। क्यूरेटिव पिटिशन वो उस वक्त दाखिल नहीं करना चाह रहा था, लेकिन उसके वकील ने करवा दिया साजिश के तहत, और इसीलिए, और वो गलत तरीके से करवाया। तो अब वो दोबारा क्यूरेटिव पिटिशन और फिर मर्सी पिटिशन यानी दया याचिका दोबारा दाखिल करना चाहता है, क्योंकि वो उसके वकील ने उसका साथ नहीं दिया था, उन्होंने साजिश की थी उसके साथ, तो इसलिए उसके कानून के दायरे में रहते हुए ये इजाज़त दी जाए, ये मौका दिया जाए कि वो अपना क्यूरेटिव पिटिशन और मर्सी पिटिशन दोनों फिर से दाखिल करे। ये सारा टैक्टिस है फांसी की तारीख को टालने के लिए। मैंने कहा कुछ चीज़ें तो सामने हैं, कुछ चीज़ें भी धीरे धीरे आएंगी। इससे पहले भी एक ने एक बार अपना कोर्ट में वकील बदलने की मांग की थी ऐन टाइम पे, और वकील तब अदालत ने बदल भी दिया। तो अभी ऐसी कुछ चीज़ें और सामने आएंगी, थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। लेकिन मुझे लगता नहीं है कि कोर्ट जो है इस विनय की याचिका को उस तरीके से लेगी, क्योंकि अगर एक्सेप्ट कर लेती है और दोबारा मर्सी पिटिशन दाखिल करने की इजाज़त दे देती है, तो फिर आप मान के चलिए कि 20 तारीख की जो डेथ वारंट है वो अपने आप बेकार हो जाएगा, क्योंकि मर्सी पिटिशन अगर एक्सेप्ट हो जाता है प्रेसिडेंट उसके पास भेजने के लिए और वो उसको खारिज करते हैं, तो फिर उस तारीख से 14 दिन आपको काउंट करना पड़ेगा। तो अब ये देखते हैं सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या फैसला सुनाती है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट शायद इसको इतनी सीरियसली नहीं लेगी, क्योंकि कोर्ट को भी पता है ये सब अब हथकंडे हैं टालने के लिए। तो ये रही बात निर्भया केस से जो अपडेट था, जो लगातार आपको देता रहूंगा। अब लौटते हैं आज की कहानी के ऊपर, जिसके मुझे 2-3 दिन पहले ही सुनानी थी। बहुत सारे लोगों ने आप में से फरमाइश की थी। एक अजीब मिस्टीरियस रहस्यमयी ये कहानी है, और इस कहानी की सच्चाई क्या है ये मैं आपको आखिर में बताऊंगा। पहले कहानी, ऐसे बहुत सारे हवाई हादसे हुए और हवाई रहस्य हैं इस दुनिया में जो अनसुलझे हैं, उनमें से एक ये कहानी है। कहानी एक सैंटियागो फ्लाइट, ये सैंटियागो एयरलाइंस की एक फ्लाइट थी, E W A five one three, उड़ान संख्या 513। तो सैंटियागो, सैंटियागो एयरलाइंस की ये उड़ान, ये फ्लाइट 4 सितंबर, फोर्थ सितंबर 1954 को, तब वेस्ट, तब जर्मनी जो है वो एक नहीं हुआ करता था, तो वेस्ट जर्मनी के एक छोटे से airport अचेन, वहां से ये उड़ान भरती है सैंटियागो एयरलाइंस की उड़ान संख्या 513, फोर्थ सितंबर 1954 को आफ्टरनून में।
वेस्ट जर्मनी के आचेन से ये उड़ान भरती है और इसको जाना था ब्राज़ील के शहर ओटो एल्गेर। तो वेस्ट जर्मनी से इसको ब्राज़ील जाना था, ओटो एल्गेर। ये दूरी करीब 18 घंटे में पूरी होनी थी। plane में टोटल 86 पैसेंजर थे और चार क्रू मेंबर, बल्कि 88 पैसेंजर और चार क्रू मेंबर थे, तो 92 टोटल हुई तादाद। दोपहर के बाद ये वेस्ट जर्मनी से 513 सैंटियागो एयरलाइंस की उड़ान भरती है। उसके बाद सब कुछ ठीक चल रहा होता है। एटीसी यानी एयर ट्रैफिक कंट्रोल के संपर्क में रहती है। कुछ देर के बाद अब ये अटलांट अटलांटिक ओशन के ऊपर से उड़ान भरने लगती है। अटलांटिक ओशन के ऊपर जाने के बाद अचानक इस plane का संपर्क ग्राउंड से टूट जाता है, यानी एयर ट्रैफिक कंट्रोल से टूट जाता है और ये plane खो जाता है, गुम हो जाता है। एटीसी तमाम कोशिश करती है लेकिन संपर्क नहीं हो पाता और सैंटियागो एयरलाइंस 513 उड़ान अब एटीसी के रडार से गायब, नक्शे से गायब। और आम तौर पे जब एटीसी से इस तरह की चीज़ें गायब होती हैं तो ये मान लिया जाता है कि plane के साथ कोई ना कोई हादसा हुआ है। फिर भी इसके बाद तलाश की जाती है। आखिरी जो लोकेशन था अटलांटिक ओशन के ऊपर, वहाँ पे बचाव दल बाकी सारी चीज़ें जाती हैं। वेस्ट जर्मनी, ब्राज़ील दोनों की टीमें इस खोज में लगती हैं, कुछ दूसरे देश भी मदद करते हैं और ये खोजबीन का सिलसिला चलता रहता है। लेकिन ना plane मिलता है, ना plane का मलबा मिलता है, ना लाशें मिलती हैं, कुछ नहीं मिलता। तलाश जारी रहती है। धीरे धीरे वक्त बीतता है, महीना बीतता है, साल बीतता है, लेकिन plane का कोई सुराग नहीं मिलता। अब उस वक्त अजीब अजीब सारी चीज़ें हो रही थी कि क्या हुआ। एक ये भी था कि अटलांटिक ओशन में गिरने के बाद plane का मलबा कहीं बहुत ही समुद्र के नीचे तल में चला गया और वो मिल नहीं रहा, और इतना बड़ा एरिया। और भी फिर बहुत सारी बातें हो रही थी इसको लेके, बरमूडा ट्रायंगल टाइप की चीज़ें भी थी कि रहस्यमयी, लेकिन किसी नतीजे पे नहीं पहुंचते और plane की तलाश जारी रहती है पर plane मिलता नहीं। धीरे धीरे वक्त बीतता है। ब्राज़ील अपनी तरफ से जांच कर रही होती है, वेस्ट जर्मनी अपनी तरफ से जांच कर रही होती है, बट कोई फ़ायदा नहीं। 1954 में 4 सितंबर को इसने उड़ान भरी और उसके बाद यह गायब हुआ था। और इस दौरान में वक्त बीतता जाता है, काफ़ी जब वक्त बीत जाता है तो फिर जो जांच कर रही थी जो भी कमेटियां, वो अपनी एक रिपोर्ट देती हैं कि अब कोई उम्मीद नहीं है इस plane को ढूंढने के लिए, क्योंकि plane है नहीं, मलबा मिला नहीं, लाशें दिखी नहीं, तो ये हादसे का शिकार हो गया और हादसा जो हुआ वो अटलांटिक ओशन के ही ऊपर हुआ है। तो ये मान लिया जाए कि इसमें जो बानवे लोग थे, 92 क्रू मेंबर और पैसेंजर, उन सबकी मौत हो चुकी है। तो ये एक ऑफिशियली रिपोर्ट फाइनल दर्ज होती है और इस सैंटियागो एयरलाइंस के 513 के उड़ान के जो पैसेंजर थे, इन सभी को मुर्दा करार दे दिया जाता है। जांच ऑफिशियली बंद कर दी गई, लेकिन फिर भी इधर उधर से अपनी तलाश एक जारी रखते हैं, लेकिन कायदे से अब कोई उम्मीद नहीं थी। इसके बाद धीरे धीरे वक्त बीतता जाता है, करीब 35 साल बीत जाते हैं। 1954 से लेकर अब 1989 आ चुका है और 35 साल पूरे हो गए। इस plane को वेस्ट जर्मनी के जो आचेन से उड़ा था, इसको लैंड करना था ब्राज़ील के ओटो एल्गेर airport पर। 35 साल के बाद ठीक दोपहर बाद 12 अक्टूबर 1989 को इसी ओटो एल्गेर airport पर एटीसी को अचानक एक plane आसमान में दिखाई देता है, लेकिन वो plane ना तो एटीसी से संपर्क कर रहा है और ना ही वो उसको बता रहा है कि उसे लैंड करना है। एटीसी लगातार उस plane की चूंकि मॉनिटर पे, उसके स्क्रीन पे है और वो देख रहा है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि वहाँ से संपर्क कोई कर ही नहीं रहा है। धीरे धीरे वो plane रनवे के करीब आता है, एटीसी में हड़कंप मच जाता है, पायलट उधर से कोई जवाब नहीं दे रहा है, इधर से रिस्पॉन्स कर रहे हैं, उसका कोई मतलब नहीं हो रहा है। उस इत्तफाक से airport पे कई ऐसे रनवे थे, तो एटीसी में जब हड़कंप मचा उसके बाद ही हुआ कि इस पायलट कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा और plane धीरे धीरे airport की तरफ आ रहा है, रनवे के करीब आ रहा है। तो एक दो फ़ौरन आनन फानन में रनवे को खाली कराया गया और वो plane जिसने एटीसी से कोई संपर्क नहीं साधा, कोई परमिशन नहीं ली लैंड करने के लिए, वो सीधे इस ओटो एल्गेर airport के एक रनवे पर लैंड कर जाता है। परफेक्ट लैंडिंग थी। लैंड करने के बाद plane रुक जाता है। इधर एटीसी ने तब तक airport सिक्योरिटी और बाकी सबको इस बारे में जानकारी दे दी कि, कि एक plane है, अनजाना सा plane है, एटीसी से संपर्क नहीं कर रहा है, रनवे या लैंड करने के लिए इजाज़त नहीं मांगी है। और वो अपने आप रहस्यमय तरीके से बिना एटीसी के संपर्क के, बिना एटीसी की हेल्प के वो रनवे पे लैंड कर गया। अब plane airport के रनवे पे है। हड़बड़ाहट, बौखलाहट सब तरफ थी। इसके बाद airport के सारे जो सिक्योरिटी स्टाफ थे वो गाड़ी में बैठते हैं और उस रनवे के करीब वहाँ पे जाते हैं जहाँ पे ये प्लेन प्लेन जो है लैंड करके रुका हुआ था। जब करीब जाते हैं वो तो पहली बार plane को देख के लगता है कि ये बिल्कुल न्यू ब्रांड plane है, नया plane है। वहाँ पे जाने के बाद दूसरी चीज़ नोट करते हैं वो कि plane का इंजन अब भी चालू है और इंजन ऑन है। तीसरी चीज़ पे जैसे ही नज़र पड़ती है ये सारे चौंक उठते हैं। वो देखते हैं कि इसके ऊपर सेंटियागो एयरलाइंस लिखा हुआ है।
और बिल्कुल न्यू plane. तो चूँकि airport पे जो लोग काम करते हैं वो सारी चीज़ें इन सब के बारे में जानकारी रखते हैं, उन्हें अचानक एहसास हुआ कि ये सैंटियागो एयरलाइंस ने यहाँ कैसे लैंड किया है, क्योंकि सैंटियागो एयरलाइंस को बंद हुए हुए करीब 33 साल हो चुके थे। 1954 में 4 सितंबर को जब इस सैंटियागो एयरलाइंस ने उड़ान भरी थी, उसके बाद यह गायब हुआ। उसके दो साल के बाद 1956 में सैंटियागो एयरलाइंस की कंपनी बंद हो गई और इस plane को बंद कर दिया गया। तो दुनिया में कहीं भी सैंटियागो एयरलाइंस की कोई उड़ान नहीं थी। अब जब इस ओटो एल्गर airport पर वहाँ के सिक्योरिटी स्टाफ पहुँचते हैं और देखते हैं कि सैंटियागो एयरलाइंस और airport के अपने रिकॉर्ड में भी कहीं नहीं है कि ये एयरलाइंस अभी इस वक्त वजूद में है, क्योंकि उसको बंद हुए हुए करीब तैंतीस साल हो चुके हैं, तो वो घबरा उठते हैं। इसके बाद plane का इंजन चालू है, दरवाजे सब बंद हैं, चारों तरफ से plane का इंस्पेक्शन किया जाता है। फिर अचानक वहाँ पे इस एयरलाइंस को देख के कुछ लोगों के अंदर सुगबुगाहट आती है, क्योंकि इसकी कहानी थोड़ी बहुत इन्हें मालूम थी कि एक plane 35 साल पहले उड़ा था जिसको इसी airport पे लैंड करना था, लेकिन वो कभी लैंड नहीं किया। बाकी सिक्योरिटी स्टाफ को बुलाया जाता है। उसके बाद एक पैसेंजर डोर के plane के ज़रिए उसको खोला जाता है, क्योंकि अंदर से किसी ने खोला नहीं, तो plane का दरवाज़ा एक खोला जाता है। खोलने के बाद शुरुआत में जो उनके सीनियर सिक्योरिटी अफसर थे कुछ, ये सैंटियागो एयरलाइंस के 513 के इस उड़ान के अंदर दाखिल होते हैं। वो जैसे ही अंदर दाखिल होते हैं, जितनी तेज़ी से दाखिल हुए उतनी तेज़ी से वो पलट के चीखते हुए लगभग बाहर निकल आते हैं। वो देखते हैं कि अंदर plane में टोटल पैसेंजर अपनी अपनी सीट पे बैठा हुआ है, सबके सीट बेल्ट भी लगे हुए हैं, लेकिन वो सब कंकाल हैं, स्केलेटन, उनमें से कोई भी जिंदा नहीं है। पहला जो सिक्योरिटी के लोग अंदर गए थे वो जब ये बाहर निकल कर बताते हैं बदहवासी में, तो फिर उनके बाकी साथी को यकीन नहीं होता, फिर हिम्मत करके ये लोग अंदर दाखिल होते हैं। अब उसके बाद धीरे धीरे एक एक सीट पे देखते हैं, देखते हैं वैसे ही पैसेंजर सब बैठे हुए हैं जैसे आमतौर पर plane में बैठते हैं, सबकी सीट बेल्ट लगी हुई है। काउंट करते हुए जाते हैं, टोटल 88 पैसेंजर थे जो कंकाल बने हुए थे और सीट पे थे। इसके बाद वो हिम्मत करके अब कॉकपिट की तरफ जाते हैं। कॉकपिट के बाहर में दो एयर होस्टेस, वो भी कंकाल की सूरत में वैसे ही बैठी हुई। कॉकपिट खोलते हैं, अंदर पायलट और को पायलट वो दोनों भी plane के अंदर मौजूद हैं और दोनों बैठे हुए हैं, लेकिन वो दोनों भी कंकाल बने हुए हैं। और सबसे हैरानी की बात ये थी कि जो इस plane का पायलट था, उस पायलट का हाथ उस वक्त भी उस कंट्रोल जो जिससे plane वो कंट्रोल करता है, जो चलाता है, जो इंजन है, उसके ऊपर उसका हाथ रखा हुआ था एक कंकाल के शरीर में, मतलब उस कंट्रोल को उसने पकड़ा हुआ था, कंकाल बना हुआ था। और कैप्टन थे मिगुल विक्टर क्यूरी। तो मिगुल क्यूटर जो क्यूरी है, बाकायदा कंट्रोल सिस्टम को हाथ में पकड़े हुए और हाथ कंकाल का और ख़ुद कंकाल बने हुए और पायलट सीट पे। कई बार उस plane की तलाशी ली गई, देखा गया तो पता चला कि सारे के सारे कंकाल हैं। अब हैरानी की बात यह थी कि फिर ये plane लैंड कैसे किया, इसमें एक भी जिंदा शख्स नहीं, सब कंकाल हैं। पायलट भी कंकाल बना हुआ है, लेकिन उसका हाथ उस कंट्रोल सिस्टम पे है। plane बाहर से बिल्कुल न्यू एकदम ब्रांड दिख रहा है, इंजन चालू है, एटीसी से कांटेक्ट भी नहीं किया, और एक पायलट जो कंकाल है, मुर्दा है, उसने परफेक्ट लैंडिंग कैसे कराई। अब ये सारे सवाल दिमाग घुमाने के लिए काफ़ी थे। इसके बाद ये सारी चीज़ें धीरे धीरे बाहर आई। पैनिक ना फैले तो कहते हैं ब्राज़ील सरकार ने इसके ऊपर रोक लगाई कि ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन लीक ना हो। और फिर अब जांच शुरू हुई तो कई चीज़ें जो एक साथ जो बेचैन कर रही थी वो यही थी कि एक तो 35 साल तक ये plane चूँकि किसी हादसे का शिकार नहीं हुआ, वरना फिर ये plane वापस सही सलामत नहीं लैंड करता। नंबर टू, ये plane कहीं और लैंड नहीं किया क्योंकि किसी airport से ऐसी कोई खबर नहीं मिली। नंबर थ्री, plane के अंदर जितने लोग हैं वो सारे उतने ही लोग हैं, लेकिन सब कंकाल बने हुए हैं, तो इनकी मौत कैसे हुई। नंबर फोर, कि एक मुर्दा पायलट plane को इस तरीके से कैसे लैंड करा सकता है, क्या इसके पीछे कोई दूसरी शक्तियाँ, ताकत क्या है। अब इसको लेके पैरानॉर्मल सोसाइटी और बाकी साइंटिस्ट और ये लोग सारे कोशिश करने लगे, छानबीन करने की कोशिश की, पता करने की कोशिश की कि आगे इसके पीछे क्या हो सकता है और ऐसा कैसे हो सकता है। और सबसे बड़ा सवाल, 35 साल तक ये plane आखिर कहाँ गुम था। उसको लेके बड़ी सारी जांच हुई। हालांकि इसमें ये शुरू से आया कि ब्राज़ील सरकार ने इसको लेकर गोपनीयता बरती ताकि पैनिक ना फैले। फिर दो तीन चीज़ें आई इसको लेकर। एक ये आई कि ये plane जो उड़ा उसके बाद ये किसी ऐसे हादसे का शिकार हुआ जो टाइम ट्रैवल जिसको कहते हैं लोग, मतलब समय का चक्र, कोई ऐसी चीज़ कोई ऐसा था जिसमें ये plane टाइम ट्रैवल में घुस गया। और वहाँ जाने के बाद टाइम ट्रैवल का ये होता है कि कुछ लोगों का ये कहना है कि जो हमारी धरती है और जिसमें हमारा समय होता है, वो समय जिस रफ्तार से चलता है वहाँ पे वो बहुत ही सुस्त रफ्तार से चलता है। तो अगर वो कुछ घंटे भी रहा तो उस कुछ घंटे में दुनिया के जो समय का चक्र है वो करीब दस साल आगे हो जाएगा।
तो एक थ्योरी ये आई कि ये टाइम ट्रैवल में फंस गया और फिर रेडिएशन और उसकी वजह से सारे लोग मारे गए, कंकाल बन गए। दूसरी थ्योरी ये आई कि जो दूसरे ग्रह के एलियंस हैं उन्होंने इस plane को हाईजैक कर लिया और उसकी वजह से ये plane उसका शिकार बना। तीसरी थ्योरी ये आई कि ये किसी रिसर्च या किसी और चीज़ का, इंसानी साजिश का ही नतीजा था, जिसकी वजह से इस plane के ऊपर कोई ऐसा टेस्ट किया जा रहा था और उसके मुसाफिरों पे किसी ग्रह और बाकी चीज़ों को लेकर, जिसके नतीजे में ये चीज़ें हुई। लेकिन पुख्ता कोई जवाब नहीं दे पाया कि ये सारी चीज़ें हुई। बट पहली चीज़ कि 35 साल तक कोई प्रूफ नहीं कि ये plane कहाँ रहा। दूसरी चीज़ कि ये plane बिना इंसान के, बिना ज़िंदा इंसान के लैंड कैसे किया। तीसरी चीज़, ये सारे जो कंकाल बने तो वो कैसे बने। और चौथी चीज़ कि इस plane को जहाँ से उड़ान भरी थी और जहाँ इसको लैंड करना था, ये उसी जगह एग्जैक्ट आकर कैसे इसने लैंड किया। ये सारे सवाल अपने आप में बने हुए थे, लेकिन इसका जवाब नहीं मिला। अब इसके बाद दूसरी चीज़ आती है कि ये plane सैंटियागो एयरलाइंस 513, इसके बानवे मुसाफिर, इनके कंकाल बनने की कहानी, 35 साल बाद ब्राज़ील में आकर वापस उस airport पर लैंड करने की कहानी, इसका जन्म कहाँ से हुआ, इसकी शुरुआत कैसे हुई। तो पता चला कि एक जर्नलिस्ट था जिसने पहली बार एक अखबार में यह खबर छापी और ये कंकाल के बारे में खबर छापी गई। और उस वक्त जब यह खबर छपी, बट उसने कंकाल की कोई तस्वीर और अंदर plane में बैठे हुए लोगों की ऐसी कोई तस्वीर कभी सामने नहीं आई, plane की तस्वीर आई। तो ये हुआ कि उसने इसको क्रॉस चेक नहीं किया, पुख्ते तौर पर जानकारी नहीं ली, तो ये खबर पूरी तरह से सही नहीं है, गलत है। एक थ्योरी ये थी कि इस जर्नलिस्ट ने गलत खबर दी। दूसरी थ्योरी ये थी कि ये plane एक किसी ख़ास या तो टाइम ट्रैवल से लेकर, एलियन से लेकर, बरमूडा ट्रायंगल जैसे किसी रहस्य से लेकर उसमें फंसा और जिसको लेकर ब्राज़ील की सरकार ने इस पर ख़ास गोपनीयता बरती और ये तय किया कि ये राज कभी बाहर ना आए और इसीलिए इंटरनेशनल एजेंसी और बाकी लोगों को इसमें जांच करने के लिए भी दूर रखा। ये भी खबर आई कि कई साइंटिस्ट ने इसका विरोध किया कि क्योंकि ये जांच जो है साइंस के लिए बहुत ही काम की चीज़ थी। लेकिन 35 साल के उस रहस्य कभी पूरी तरह से पर्दा नहीं उठ पाया। 89 के बाद आज हम 20 में हैं, लगभग इकतीस साल इधर और हो गए, तो 31 और 35 करीब छियासठ साल हो गए। इन छियासठ सालों में इस सैंटियागो एयरलाइंस के उड़ान के रहस्य, इसकी सच्चाई पर आज भी पर्दा है। इसमें दो तरह के लोग, एक कहते हैं कि यह हादसा बिल्कुल सच है, सही है, इस plane ने उड़ान उड़ान भरी और इसमें जो सारे लोग थे वो कंकाल बने। दूसरा कहते हैं कि यह सिर्फ एक कहानी है, एक फर्जी कहानी है। हाँ, इस plane ने उड़ान ज़रूर भरी थी, इसमें कोई वो नहीं है, कि वेस्ट जर्मनी के उस आचेन airport से फोर्थ सितंबर 1954 को सैंटियागो एयरलाइंस, जिसका नंबर था E W A five one three, इसने उड़ान भरी। इसमें बानवे लोग थे, एटी एट पैसेंजर, चार क्रू मेंबर। और ये plane कभी ब्राज़ील के उस airport पर लैंड नहीं किया, ये फैक्ट है। और वो plane कभी मिला नहीं। अटलांटिक ओशन के ऊपर आखिरी बार देखा गया, वहीं से राडार से संपर्क टूटा, ये भी सही है। लेकिन 35 साल के बाद बानवे कंकालों के साथ ब्राज़ील के एक airport पर लैंड करने की कहानी को लेकर दोनों तरह की बातें आज भी हैं। एक है कि ये सिर्फ फर्जी है, कहानी है, एक जर्नलिस्ट ने एक गलत खबर छापी जिसकी वजह से पूरी दुनिया में उस वक्त की चर्चा का विषय हुआ और पूरी दुनिया में इस खबर को लेके बातें होने लगी, और इसमें कोई सच्चाई नहीं है कि इस plane ने कभी दोबारा कभी लैंड किया है। तो इसका दो चीज़ें इससे निकल कर आती, एक कि E W A five one three आज भी एक रहस्य है, हादसे का शिकार हुआ, कहाँ हुआ ये किसी को नहीं पता। दूसरा ये कि वाकई ये पैंतीस साल बाद कंकालों को लेकर लैंड किया, एक मुर्दा पायलट के साथ लैंड किया, लेकिन उसका कोई प्रूफ नहीं है। तमाम लोगों ने कोशिश की इस सच्चाई की तह तक जाने के लिए, लेकिन पूरी तरह से सच्चाई सामने नहीं आई है। तो मेरी नज़र में इसके दोनों पहलू, एक पहलू ये है कि हाँ, इस एक plane ने उड़ान भरी, ये सच है, और उसने कभी उस airport पर लैंड नहीं किया, ये भी सच है। लेकिन दूसरा ये है कि 35 साल के बाद लैंड करता है और कंकालों के साथ करता है, ये कहानी तो है, लेकिन इस कहानी को साबित करने के लिए कोई पुख्ता सबूत नहीं है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि शायद 35 साल बाद लैंड करने की कहानी सिर्फ एक कहानी है, हकीकत से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो ये थी इस हवाई रहस्य, ऐसे बहुत सारे हवाई रहस्य की कहानियाँ हैं जो अलग-अलग हैं, मैं आपको सिलसिलेवार कभी सुनाऊंगा। बरमूडा ट्रायंगल्स के जैसे आपको सुनाया ही था। लेकिन ये भी एक फैक्ट है, बहुत सारे लोग बात करते हैं कि एलियंस के वजूद से आप इनकार नहीं कर सकते, आप टाइम ट्रैवल के वजूद से इनकार नहीं कर सकते, आप बरमूडा ट्रायंगल के रहस्य से इनकार नहीं कर सकते, या आप इसी तरीके का और किसी ग्रह के अनजानी जो चीज़ें रहस्य हैं आप उससे इनकार नहीं कर सकते। तो उनमें से कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज़ से ऐसा इसका वास्ता हो सकता है, लेकिन लोग घबराएं नहीं, पैनिक ना हो, उस वजह से कई बार ऐसी चीज़ों को छुपाया भी जाता है। तो ऐसे हवाई रहस्य की और भी बहुत सारी कहानियाँ आगे कभी आपको CRIME Tak किसी कहानी के एपिसोड में सुनाऊंगा। फिलहाल आज इतना ही। तो कल सैटरडे है, शनिवार, कल कहानी होगी, कल रिकॉर्डेड होगी, और इत्तेफाक से आज भी वैसे रिकॉर्डेड है, तो कल तो ऑफिशियली रिकॉर्डेड होगी। तो आज इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और निर्भया केस से जुड़े हुए जितने भी अपडेट है आपको देते रह, देता रहूँगा। बहुत सारे लोगों ने कल के एपिसोड के बाद एपी सिंह की जो सारी चीज़ें उसको लेकर मेल लिखा, कुछ लोगों ने तारीफ़ भी लिखी है एपी सिंह की।
मैं कोशिश करूंगा कि ये अभी ज़रा वो बिज़ी हैं, जिस दिन तस्वीर क्लियर हो जाए तो एक दिन फिर उनको और साथ में कोशिश करूंगा निर्भया की वकील जो है दोनों को एक साथ लाऊं और दोनों अपना अपना जो दलील और उनका वो है वो आपके सामने रखें, CRIME TAK की फैमिली की पूरी सब सुने, उन दोनों की सोच और विचार और इस पूरे केस को लेकर। तो कोशिश मेरी ये होगी कि दोनों को एक दिन एक साथ लेकर आऊँ आपके लिए, आप लोग भी उनसे सवाल जवाब करें। अब आपसे कल मुलाकात होगी रात नौ बजे किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.